हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं आशीष आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा चैनल एक लक्ष्य एकेडमी में। दोस्तों, ये हमारा प्रयास संघर्ष से लेकर सफलता की ओर। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बिल्कुल स्वस्थ होंगे, बिल्कुल ठीक होंगे और अपना सारा समय और अपना सारा ध्यान अपनी पढ़ाई में लगा रहे होंगे। दोस्तों, ये हमारा घटनाचक्र सीरीज़ में पॉलिटी की नेक्स्ट वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें कि आज हम पढ़ेंगे शासन प्रणाली के बारे में। इससे पहले हमने पढ़ा था उद्देशिका के बारे में, प्रियम्बल, प्रस्तावना के बारे में। इस शासन प्रणाली में हम लोग जानेंगे कि हमारे यहाँ पर कैसा शासन है, गणतंत्र है, उसका क्या बेनिफिट है, क्या-क्या उसका रोल होता है। ठीक है, तो शुरू करते हैं अपने मटेरियल की ओर। चलिए, राजतंत्र यह शासन का प्राचीनतम रूप है कि जो आजकल शासन हमारे यहाँ पर होता है उसका जो पहले का नाम है वह है राजतंत्र। राजतंत्र क्या होता था? बेसिकली जो आपका शासन प्रणाली है ये गवर्नेंस सिस्टम कि किस सिस्टम से गवर्नमेंट या शासन हो रहा है। राजतंत्र मतलब इसमें एक राजा होता था, राजा। उसके बाद बदलाव आया कि वंशानुगत होने लगे कि राजा का बेटा राजा बनेगा, राजमुकुट धारण करता था और राजा की उपाधि मिल जाया करती थी। यह एक अनुवांशिक उत्तराधिकार था। क्या था? एक अनुवांशिक उत्तराधिकार, दैट मीन्स हेरेडिटरी राइट था। ठीक है, उसके बाद कुलीन तंत्र, इसे एरिस्टोक्रेसी भी कहा जाता था। यह शासन का वह रूप है जिसमें राजनीतिक सत्ता का निवास थोड़े से लोगों में होता है तथा वही इसका प्रयोग करते हैं। तानाशाही, इसे अधिनायक तंत्र, क्या कहते हैं, डिक्टेटरशिप, अधिनायक तंत्र भी कहा जाता है। यह एक ऐसे शासन का रूप है जिसमें एक ही व्यक्ति का निरंकुश शासन होता है जो बल प्रयोग के माध्यम से अपने पद पर आसीन होता है तथा किसी के भी प्रति उत्तरदायी नहीं होता। प्रजातंत्र वर्तमान समय में शासन का सबसे अधिक लोकप्रिय रूप प्रजातंत्र है। क्या है? सबसे फिलहाल प्रजातंत्र है, डेमोक्रेटिक, जो कि भारत में है। तो हमने यहाँ पढ़े, एक हमने पढ़ा राजतंत्र, जो एक मुकुट, राजमुकुट धारण करने वाला एक राजा होता था, अनुवांशिक उत्तराधिकारी होता था। फिर आता है एक कुलीन तंत्र, एरिस्टोक्रेसी जिसको कहते हैं। उसके बाद तानाशाही, डिक्टेटरशिप, जैसे कि हिटलर को तानाशाह बोला जाता है। फिर आता है डेमोक्रेसी, एक प्रजातंत्र। ठीक है, जहां जनता में सत्ता का वास होता है, जहां जनता अपने नेता को चुनती है।
अर्थात लोगों को संप्रभुता प्राप्त होती है। प्रजातांत्रिक या लोकतांत्रिक शासन प्रणाली के कई रूप हैं, जिनमें प्रमुख है संघात्मक शासन और एकात्मक शासन। कौन सा? संघात्मक शासन और एकात्मक शासन। ठीक है, चलिए, इन शासन प्रणालियों को इन शासन प्रणालियों को व्यवहारित संसदीय शासन व्यवस्था और अध्यक्षीय शासन व्यवस्था के रूप में जाना जाता है। संघात्मक एक संसदीय शासन व्यवस्था, एकात्मक अध्यक्षीय शासन व्यवस्था के रूप में जाना जाता है। राज्य के महत्वपूर्ण तत्व, जो राज्य के महत्वपूर्ण तत्व है हमने पढ़ा था पिछले हिस्से में भी, संप्रभुता, जनसंख्या, भूभाग और सरकार या सत्ता। किसी भी राज्य का अनिवार्य तत्व, किसी भी राज्य का अनिवार्य तत्व होता है संप्रभुता। इसके बिना कोई भी राज्य राज्य की श्रेणी में नहीं आता। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले एक राज्य के रूप में हमारा देश भारत संप्रभु नहीं था। ध्यान रखना, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हमारा देश भारत संप्रभु नहीं था, क्योंकि उस समय भारत पर भारत की जनता का शासन नहीं था, बल्कि ब्रिटिश क्राउन का शासन था। भारतीय संविधान के अनुसार देश में संसदीय प्रणाली को अपनाया गया, जिनमें जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि ही शासन व्यवस्था का संचालन करते हैं। संसदीय शासन प्रणाली को मंत्रिमंडलीय शासन प्रणाली भी कहा जाता है। भाई संसद है तो संसद में क्या होते हैं? मंत्री के मंडल होते हैं। इस प्रणाली में संसद विधि निर्माण को सर्वोच्च संस्था होती है। क्या होती है? संसद विधि निर्माण की सर्वोच्च संस्था होती है एवं कार्यपालिका अपने समस्त कृत्यों के लिए संसद के प्रति जवाबदेह होती है। संसदीय शासन प्रणाली में कार्यपालिका का अस्तित्व विधायिका में उसके विश्वास प्राप्ति बहुमत तक सीमित है या तक रहता है। भारत की राजनीतिक व्यवस्था में संपूर्ण सत्ता को केंद्र एवं राज्यों में संवैधानिक रूप से बांटा गया है। यहाँ सर्वोच्च सत्ता जनता में निहित है और भारतीय प्रशासनिक राजनीतिक व्यवस्था विशुद्ध रूप में एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है। क्या है? भारतीय प्रशासनिक राजनीतिक व्यवस्था विशुद्ध रूप में क्या है? लोकतांत्रिक व्यवस्था है, गणतंत्र है। अध्यक्षात्मक क्या है? अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली, जिसे हम राष्ट्रपतीय शासन प्रणाली कहते हैं। क्या कहते हैं? राष्ट्रपतीय शासन प्रणाली के नाम से भी जानते हैं कि इसको। अध्यक्षात्मक, क्या? अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली को राष्ट्रपति शासन प्रणाली के नाम से भी जानते हैं। इसमें समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। क्या होती है? राष्ट्रपति में निहित होती है। राष्ट्रपति शासन प्रणाली का सर्वोत्तम उदाहरण है अमेरिका। क्या है? अमेरिका की राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था है। अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में राष्ट्रपति विधायिका को भंग नहीं कर सकता। राष्ट्रपति शासन प्रणाली में सत्ता केंद्रीकृत होती है, सेंट्रलाइज्ड होती है। राष्ट्रपति ही कार्यपालिका का प्रमुख होता है। अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में राष्ट्रपति अपने मंत्रियों के चुनाव में स्वतंत्र होता है और मंत्रियों के चयन में व्यवस्थापिका की भूमिका नाममात्र ही होती है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त वाक्य हम भारत के लोग, यह स्पष्ट करता है कि भारत में सत्ता का एकमात्र स्रोत जनता है, जो प्रतिनिधियों का निर्वाचन सत्ता संचालन हेतु करती है। अतः भारतीय लोकतंत्र में जनप्रतिनिधियों को जनता के सेवक का दर्जा प्राप्त है। भारतीय संविधान में संघ एवं राज्यों की शक्तियों को संविधान में स्पष्ट विभाजित किया गया है, इसलिए भारतीय संविधान की परिसंघीय भी कहा जाता है। भारतीय संविधान को परिसंघीय भी कहा जाता है। ब्रिटिश संसद को संसदों की जननी कहा जाता है। ब्रिटिश संसद को संसदों की जननी कहा जाता है। तो अगर बात करें राष्ट्रपति शासन प्रणाली जो कि अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली है, उसका उदाहरण कहाँ है? अमेरिका। क्या है? अमेरिका। ब्रिटिश संसद को संसदों की जननी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, ब्रिटेन में परंपराओं के अनुरूप आवश्यक कानून बनाते हुए प्रशासनिक व्यवस्था का संचालन किया जाता है, क्योंकि ब्रिटेन में लिखित संविधान का अस्तित्व नहीं है। क्या नहीं है? लिखित संविधान का अस्तित्व नहीं है। भारतीय संविधान में एकात्मक शासन के प्रमुख लक्षणों में राज्यपाल का पद, अखिल भारतीय सेवाएं, एकल नागरिकता, आपातकालीन प्रावधान और राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व शामिल हैं। भारत एक गणतंत्र है। क्या है? एक गणतंत्र है। इसका मतलब है कि भारतीय राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था के सर्वोच्च पद, और पद कौन सा है? राष्ट्रपति पर निर्वाचित व्यक्ति आसीन होता है। राष्ट्रपति पद पर भी एक चुना हुआ व्यक्ति ही आसीन होता है। भारतीय संविधान में संघात्मक एवं एकात्मक दोनों व्यवस्थाओं के तत्व पाए जाते हैं, परंतु भारतीय संविधान मूलतः संघात्मक है। क्या है? संघात्मक। के सी वेयर, क्या है? के सी वेयर ने भारत को अर्ध संघात्मक राज्य कहा है। भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद जी ऑस्टिन ने कहा है। क्या कहा है? सहकारी संघवाद। किसने कहा? जी ऑस्टिन ने। भारतीय संविधान अधिक कठोर और अधिक लचीले के मध्य एक संतुलन स्थापित करता है। यह कथन किसने कहा? के सी वेयर ने।
ठीक है, तो केसी अय्यर ने दो कथन दिए, एक तो उसने भारत को अर्धसंघात्मक राज्य कहा, दूसरा उसने बताया कि यह अधिक कठोर और अधिक लचीले के मध्य एक संतुलन स्थापित करता है। बी आर अंबेडकर के अनुसार संविधान को संघात्मकता के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया, तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है। तो ये थी हमारी इसकी थ्योरी। अब आते हैं इसके प्रश्नों पर। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है? ध्वज, राजधानी, संप्रभुता, शासनाध्यक्ष। तो हमने पढ़ा था कि संप्रभुता सबसे महत्वपूर्ण तत्व है। ठीक है, नेक्स्ट, भारत, भारतीय संविधान में किस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है? लोकतंत्रात्मक, अध्यक्षात्मक, संसदात्मक या अर्धलोकतंत्रात्मक? तो हमने पता है कि संसदात्मक शासन प्रणाली की व्यवस्था भारतीय संविधान में की गई है। ठीक है, क्योंकि शासन प्रणाली की दो व्यवस्था होती हैं, दो पद्धति होती हैं, एक संसदीय, एक अध्यक्षीय। अध्यक्षीय मतलब वही जो राष्ट्रपति के हाथ में सब कुछ रहता है, संसदीय जो एक संसद के थ्रू होता है। तो हमारे भारत की कौन सी है? संसदीय शासन व्यवस्था है। ठीक है, इसमें व्यवस्थापिका के सदस्य ही कार्यपालिका गठन करते हैं और कार्यपालिका व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत की संप्रभुता के संबंध में, भारत की संप्रभुता के संबंध में कौन सा या कौन से कथन सही हैं? भारत राष्ट्रमंडल का सदस्य है, बिल्कुल ठीक है, राष्ट्रमंडल का सदस्य है। राष्ट्रमंडल की सदस्यता के कारण भारत की संप्रभुता कम हो जाती है, नहीं, कम क्यों होगी भाई, संप्रभुता तो उतनी ही रहेगी, तो इसलिए ये तो गलत है और ये आपका ये सही है। ठीक है, तो इसमें सिर्फ आपका ए ऑप्शन ए केवल एक ही सही है। चलिए नेक्स्ट फोर, संसदात्मक शासन प्रणाली क्या है, ये व्यवस्था क्या है? न्यायपालिका का कार्यपालिका पर, कार्यपालिका पर नियंत्रण होता है? नहीं। कार्यपालिका का न्यायपालिका पर नियंत्रण होता है? नहीं। कार्यपालिका का विधायिका पर नियंत्रण होता है? नहीं। विधायिका का कार्यपालिका पर, विधायिका लेजिस्लेटिव असेंबली का एग्जीक्यूटिव असेंबली पर नियंत्रण होता है। ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार किस देश में आरंभ की गई? तो भी आपको बताया संसदात्मक सरकार की गई थी ब्रिटेन में।
यूके में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? संस्थात्मक ये तो है, स्वतंत्र न्यायपालिका ये भी है, संज्ञात्मक सरकार ये भी है, तो अध्यक्षात्मक सरकार जो है वह इसकी विशेषता नहीं है। कहाँ की है? अमेरिका की है, ठीक है। चलिए, भारत में संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि लोकसभा जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होती है, नहीं। संसद संविधान का संशोधन करती है, राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, बिल्कुल ठीक है। संसदीय प्रणाली की सरकार है क्योंकि मंत्रिपरिषद, जो मंत्रिपरिषद है वह लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। चलिए नेक्स्ट एट, भारत के संदर्भ में संसदीय शासन प्रणाली में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से सिद्धांत संस्थागत रूप से निहित हैं? तो मंत्रिमंडलीय के सदस्य संसद के सदस्य होते हैं, बिल्कुल। जब तक संसद को विश्वास प्राप्त रहता है तब तक ही वे अपने पद पर बने रहते हैं, बिल्कुल ठीक। राज्य का अध्यक्ष ही मंत्रिमंडल का अध्यक्ष होता है, नहीं, ऐसा तो नहीं है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, क्योंकि इसमें पहला और दूसरा सही है, तीसरा इसमें सही नहीं है। अनुच्छेद 75 के पांचवें में उल्लेख किया है कि मंत्री बिना संसद सदस्य बने छह माह से अधिक अपने पद पर नहीं रहेगा, अर्थात मंत्रिमंडल के सदस्य संसद के सदस्य होते हैं। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगी, इसलिए कथन दो भी सही है। राज्य का अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है, जबकि मंत्रिमंडल की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करता है, ठीक है। चलिए नाइन, संसदीय स्वरूप के शासन का प्रमुख लाभ यह है, क्या लाभ है? कि कार्यपालिका और विधानमंडल दोनों स्वतंत्र रूप से कार्य करते हैं, नहीं। यह नीति को निरंतरता प्रदान करता है और यह अधिक दक्ष है, नहीं। कार्यपालिका विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी बना रहता है, बिल्कुल ठीक। सरकार के अध्यक्ष को निर्वाचन के बिना नहीं बदला जा सकता, गलत। तो आपका इसमें ऑप्शन सी ठीक हो जाएगा, कार्यपालिका विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी बना रहता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय राजतंत्र की नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय राजतंत्र की नहीं है? एक संविधान संगत सरकार, लोकतांत्रिक सरकार, विधि का शासन या सत्तावादी सरकार। तो सत्तावादी सरकार नहीं है, सत्तावादी सरकार नहीं है, कभी भी सत्ता बदल जाती है। ठीक है, चलिए इलेवन, राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका, राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियां निहित होती हैं। राष्ट्रपति में, कैबिनेट में, व्यवस्थापिका में, उच्च सदन में। तो राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होती है। उदाहरण आपको अमेरिका का बताया था अभी। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों में से उस एक को चुनिए और एक को चुनिए जो मंत्रिमंडल स्वरूप की सरकार के अंतर्निहित सिद्धांत को अभिव्यक्त करता है। तो कौन सा है? ऐसी सरकार के विरुद्ध आलोचना को कम से कम करने की व्यवस्था जिसके उत्तरदायित्व जटिल हैं तथा उन्हें सभी के संतोष के लिए निष्पादित करना कठिन है। गलत। ऐसी सरकार के कामकाज में तेजी लाने की क्रियाविधि जिसके उत्तरदायित्व दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। सरकार के जनता के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व को सुनिश्चित करने के लिए संसदीय लोकतंत्र की एक क्रियाविधि है। बिल्कुल ठीक। तो इसमें आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। ठीक है, चलिए थर्टीन, भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण हैं। यह एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है, बिल्कुल ठीक है, है। इसमें संसदात्मक रूप की सरकार है, बिल्कुल ठीक, संसदात्मक है। सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में निहित है, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो यह एक एकीकृत शक्ति का प्रावधान करती है, नहीं। तो इसमें आपका जो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, पहला दूसरा तीसरा सही है, चौथा नहीं है। नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला, भारत एक लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था है, बिल्कुल ठीक है, है। भारत एक प्रभुसत्ता संपन्न राज्य है, बिल्कुल है। भारत में लोकतांत्रिक समाज है, बिल्कुल ठीक है, है। भारत एक कल्याणकारी राज्य है, यह भी बिल्कुल ठीक है। तो इसमें चारों ठीक है दोस्तों, दैट मीन्स ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। फिफ्टीन, केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को प्राधिकार प्राप्त होता है। केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को प्राधिकार प्राप्त होता है भारतीय संविधान में, भारत के राष्ट्रपति से, भारत के प्रधानमंत्री से या भारत की संसद से। तो जो भारत का संविधान है उससे केंद्र सरकार और राज्य सरकार को प्राधिकार प्राप्त होता है।
नेक्स्ट, निम्न में से कौन सुशासन की विशेषता नहीं है? जवाबदेही, पारदर्शिता, कानून का नियम, लाल फीताशाही। तो लाल फीताशाही आपकी सुशासन की विशेषता नहीं है। ठीक है, बाकी हिस्सेदारी, जवाबदेही, पारदर्शिता, कानून का नियम, सर्वसम्मति से निर्णय लेना, दक्षता एवं प्रभावशीलता, ये सब सुशासन की विशेषताएं हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सेवनटीन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए क्रूट से सही उत्तर को चुनिए। भारत एक लोकतांत्रिक देश है, यह बात बिल्कुल ठीक है। भारत का अपना एक संविधान है, भारत का अपना एक संविधान है, यह बात भी बिल्कुल ठीक है, दोनों ठीक बात है। लेकिन जो आर है वह भाई ये जो थोड़ी है कि भारत का अपना संविधान है इसलिए लोकतांत्रिक है, तो इसमें आपका ऑप्शन बी सही होगा। ठीक है, चलिए एटीन, कल्याणकारी राज्य जिसको आप वेलफेयर स्टेट कहते हैं, उसका उद्देश्य क्या है? अधिकतम संख्या का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करना, कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना, सभी नागरिकों को स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करना, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कल्याणकारी राज्य का जो उद्देश्य है वह अपने कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना है। किसका है? कमजोर वर्गों, जो कमजोर वर्ग हैं उनके कल्याण का प्रबंध करना है। ठीक है, नेक्स्ट, राज्य हर जगह है, यह अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है। राज्य हर जगह है, यह अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है। यह वक्तव्य किस धारणा की व्याख्या करता है? कल्याणकारी राज्य की, कम्युनिस्ट राज्य की, लोकतांत्रिक या पुलिस राज्य की? राज्य हर जगह है, यह अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है। तो क्या धारणा है? कल्याणकारी राज्य की धारणा है। कौन सी? कल्याणकारी राज्य की धारणा। चलिए नेक्स्ट ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है? कल्याणकारी, राजनैतिक, साम्यवादी, समाजवादी। तो कौन सा नहीं है? साम्यवादी राज्य भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? भारतीय संविधान अध्यक्षात्मक है, गलत है, यह तो संसदात्मक है। भारत एक नाममात्र का राजतंत्र है, गलत, नाममात्र का क्या राजतंत्र ही नहीं है। भारत एक कुलीन तंत्र है, यह भी नहीं है। भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है, बिल्कुल ठीक, भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है। नेक्स्ट ट्वेंटी टू, भारत में राजनैतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत कौन है? जनता, संसद, संविधान, राष्ट्रपति। तो हम जानते हैं कि जनता इसका प्रमुख स्रोत है। निम्नलिखित निम्नांकित में से कौन एक अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली का आधारभूत तत्व है? संवैधानिक कठोरता, एकल कार्यपालिका, व्यवस्थापिका की सर्वोच्चता और अवशिष्ट अधिकार राज्यों के पास होना। तो अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली का आधारभूत तत्व है एकल कार्यपालिका। क्या है? एकल कार्यपालिका। ठीक है, चलिए, केंद्रीय सेंट्रलाइज पावर होती है इसमें। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की विशेषता है कार्यकारिणी का प्रमुख राष्ट्रपति होता है, बिल्कुल ठीक। राष्ट्रपति अपने मंत्रिपरिषद का चयन स्वयं करता है, बिल्कुल ठीक। राष्ट्रपति व्यवस्थापिका को भंग नहीं कर सकता, बिल्कुल ठीक। ऊपर वर्णित सभी तथ्य सही है, बिल्कुल ठीक है। ये ही आपका बिल्कुल जवाब होगा कि ऊपर लिखी तीनों बातें बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट, भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है, किस तथ्य पर है? संविधान लिखित है, यहाँ मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं, जनता को प्रजातंत्र पूछा है, जनता को सरकारों को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है, इसलिए और इसी तथ्य पर प्रजातंत्र आधारित है। ठीक है, चलिए 26, लोकतंत्र का उत्कृष्ट गुण यह है कि यह क्रियाशील बनाता है। लोकतंत्र का उत्कृष्ट गुण यह है कि यह क्रियाशील बनाता है। किसको? साधारण पुरुषों और महिलाओं की बुद्धि और चरित्र को, कार्यपालक नेतृत्व को सशक्त बनाने वाली पद्धतियों को, गतिशीलता और दूरदर्शिता से युक्त एक बेहतर व्यक्ति को, या समर्पित दलीय कार्यकर्ताओं के एक समूह को। तो दोस्तों यह साधारण पुरुष और महिलाओं की बुद्धि एवं चरित्र को क्रियाशील बनाता है। नेक्स्ट, ए ऑप्शन सही होगा इसका। 27, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ क्या है? सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास है, भारत में संसदीय शासन नहीं है, भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। तो यही इसका ऑप्शन होगा कि भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, यही मतलब है भारत एक गणतंत्र है इसका। ठीक है, चलिए 28, भारत एक गणतंत्र है जिसमें अंतर्निहित है क्या? राज्य का अध्यक्ष निर्वाचित होता है, देश स्वतंत्र है, देश में एक जनतांत्रिक व्यवस्था की सरकार है, देश में अंतिम सत्ता सांसद में निहित है। तो एक गणतंत्र है, क्या? गणतंत्र किसमें निहित है? कि राज्य का अध्यक्ष निर्वाचित होता है और यही गणतंत्र है। ठीक है भाई, निर्वाचित होता है ना, लोग चुनते हैं उसको भी, वो भी अपनी मर्जी से नहीं आता। ठीक है, नेक्स्ट, राज्य और केंद्र सरकार को प्राधिकार प्राप्त होते हैं, कहाँ से? हमने पढ़ा था भारत के संविधान से।
ठीक है, चलिए थर्टी, निम्नलिखित में से किन से विनिर्धारित होता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है? तो किससे होता है? ये आपका होता है ऑप्शन नंबर डी, कि जो आपकी केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का वितरण है उससे पता लगता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है। ठीक है, भारत का संविधान कैसा है? कठोर है, लचीला है, ना कठोर है ना लचीला है, या अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका होगा कि यह कुछ हिस्सा इसका कठोर है और कुछ लचीला है। ठीक है, चलिए थर्टी टू, भारत की संसदीय शासन प्रणाली एवं ब्रिटेन की संसदीय शासन प्रणाली में अंतर का बिंदु निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका है न्यायिक समीक्षा। अंतर क्या है? न्यायिक समीक्षा इसका अंतर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, निम्न में से कौन एक भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है? निम्न में से कौन एक भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है? केंद्र और राज्यों के बीच शक्ति का बंटवारा, पूर्ण रूप से लिखित संविधान, एकहरी नागरिकता और स्वतंत्र न्यायपालिका। तो जो एकहरी नागरिकता है यह भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है। भारतीय संविधान में एकात्मक और संज्ञात्मक दोनों ही विशेषताएं मौजूद हैं। भारतीय संविधान के संज्ञात्मक लक्षणों में लिखित संविधान, कठोर संविधान, केंद्र तथा राज्यों में शक्तियों का वितरण, न्यायपालिका की सर्वोच्चता एवं स्वतंत्रता, द्विसदनीय विधानमंडल आदि हैं। जबकि एकात्मक लक्षणों के अंतर्गत एकल नागरिकता, राज्यपालों की राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति, आपातकालीन घोषणा, समझौते को लागू करने में संसद की शक्ति आदि का उल्लेख किया जा सकता है। ठीक है, तो क्या है? एकहरी नागरिकता इसका लक्षण नहीं है। चलिए नेक्स्ट थर्टी फोर, निम्न कथनों पर विचार करना है और कथन के बाद कूटे जो कूट है उसमें से छांटना है। तो भारत में संविधान में, भारत के संविधान में एक संघीय प्रणाली का प्रावधान है, बिल्कुल है। भारत उसने एक बहुत शक्तिशाली केंद्र की रचना की है, ये भी सही है। लेकिन उसने एक शक्तिशाली केंद्र की रचना की है, यह स्पष्टीकरण नहीं है कि संविधान में एक संघीय प्रणाली का प्रावधान है। तो इसके लिए आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर, हो चुका, थर्टी फाइव पे आइए। कथन, भारत में संघवादिता व्यवहारिक नहीं है। भारत में संघवादिता व्यवहारिक नहीं है, बिल्कुल। भारत एक संघीय राज्य नहीं है, ये गलत है। तो आपका इसमें ए सही है और आर गलत है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारतीय संघीय व्यवस्था में कौन से एकात्मक तत्व पाए जाते हैं? हमने अभी पढ़े थे, तो कौन से? लिखित संविधान, कठोर संविधान, संविधान की सर्वोच्चता, राज्यपाल की नियुक्ति, शक्ति का विकेंद्रीकरण, राज्य विधेयकों पर राष्ट्रपति की स्वीकृति, संवैधानिक संकट और एक सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, बताइए तो भारतीय संघीय व्यवस्था में कौन से एकात्मक तत्व पाए जाते हैं? तो इनमें से कोई सा भी एकात्मक तत्व नहीं पाया जाता। ठीक है, कैसे? क्योंकि ऊपर ऑप्शन दिए गए हैं इन्होंने, पहला, तीसरा, सातवां, दूसरा, पांचवा, आठवां, पहला, दूसरा, पांचवा, चौथा, छठा, तीसरा। ठीक है, अब अगर बात करें, अगर बात करें तो जो आपका चौथा, छठा और सातवां है, मतलब कि राज्यपाल की नियुक्ति, राज्य विधेयकों पर राष्ट्रपति की स्वीकृति या संवैधानिक संकट, ये तीनों भारतीय परिसंघीय व्यवस्था के एकात्मक तत्व हैं, यूनिटरी एलिमेंट्स हैं, परंतु ये तीनों किसी भी विकल्प में एक साथ विद्यमान नहीं है। इसलिए क्रम संख्या पहली, दूसरी, तीसरी पर उल्लिखित सभी तत्व परिसंघीय व्यवस्था है, क्या है? फेडरल सिस्टम है, के अनिवार्य तत्व हैं। ठीक है, क्रम संख्या पाँच पर उल्लिखित तत्व को यदि हम शक्तियों के विभाजन के पर्यायवाची के रूप में लें तो यह तत्व परिसंघीय व्यवस्था का कारक तत्व अर्थात सर्वाधिक आधारभूत तत्व है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त में से कोई सा भी नहीं है, मतलब कि ए बी सी डी में से कोई नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आपका होगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। इनमें से कौन सा भारतीय संघीय व्यवस्था में एकात्मक तत्व है? शक्तियों का विकेंद्रीकरण, राज्यपालों की नियुक्ति, राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व, न्यायिक पुनर्विलोकन, अखिल भारतीय सेवाएं, द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका। तो दोस्तों ये आप इसमें जवाब मिलेगा आपको, क्योंकि इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं बेटा। दैट मीन्स आपका राज्यपालों की नियुक्ति, ये ठीक है। उसके बाद आपका राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व, ये ठीक है। उसके बाद अखिल भारतीय सेवाएं, यह ठीक है। तो आपका ऑप्शन बी इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, भारत में संघीय व्यवस्था, भारत में संघीय व्यवस्था से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा सही है? तो पहला है, संविधान शासन की मूल संरचना के लिए एक संघीय व्यवस्था की प्रस्तावना करता है। एकात्मक झुकाव का उसमें सशक्त मिश्रण है। दोनों संघ तथा राज्य विधायिकाएं प्रभुत्व संपन्न हैं और विधायकीय, वित्तीय तथा न्यायिक शक्तियां संघ तथा उसकी इकाइयों के मध्य विभाजित कर दी गई हैं। तो इसमें आपका संविधान शासन की मूल संरचना के लिए एक संघीय व्यवस्था की प्रस्तावना करता है, बिल्कुल ठीक है। दूसरा, एकात्मक झुकाव का उसमें सशक्त मिश्रण है, यह भी बिल्कुल ठीक है। बाकी दो, तीसरा चौथा सही नहीं है, तो इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी, केवल एक और दो। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा चौथा गलत है, क्यों? क्योंकि राज्य विधायिकाएं रक्षा एवं वैदेशिक मामलों सहित अनेक संदर्भों में केंद्र से अलग नहीं है। साथ ही यहाँ न्यायिक शक्तियों का सोपानबद्ध क्रम है, संघ एवं राज्यों के मध्य विभाजन नहीं है। थर्टी नाइन, इसमें भी कथन दिए हैं। ठीक है दोस्तों, तो जो कथन दिए हैं वह क्या है? भारत का राष्ट्रपति परोक्षतः निर्वाचित होता है। भारत का राष्ट्रपति परोक्षतः निर्वाचित होता है। दूसरा, भारत में संसदीय प्रणाली को गणतंत्रवाद गणतंत्रवाद के साथ जोड़ा गया है। तो इसमें आपका पहला भी सही है और दूसरा सही भी है, साथ साथ वह एक का स्पष्टीकरण भी करता है। मतलब भारत का राष्ट्रपति परोक्षतः निर्वाचित होता है, बिल्कुल सही बात है, और संसदीय प्रणाली को गणतंत्रवाद के साथ जोड़ा गया है। क्यों? क्योंकि संसद की जो प्रणाली होती है, संसद जो होती है उसके मंत्रिपरिषद ही साथ में मिलकर राष्ट्रपति को चुनता है। तो इसमें आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। जिस तरीके से जनता अपने मंत्रियों को चुनती है, उसी प्रकार भी मंत्री मिलकर राष्ट्रपति को चुनते हैं। फोर्टी, नीचे दो वक्तव्य दिए हैं, ठीक है, ये वक्तव्य हैं राजनीतिक दल लोकतंत्र के जीवन रक्त हैं, राजनीतिक दल लोकतंत्र के जीवन रक्त हैं और लोग खराब शासन के लिए सामान्यतः राजनीतिक दलों को कोसते हैं। तो क्या है, ठीक है, बिल्कुल, राजनीतिक दल लोकतंत्र के जीवन रक्त हैं, ठीक है, और जब शासन खराब होता है तो लोग उन्हीं दलों को क्या करते हैं, कोसते भी हैं। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, ये दोनों ठीक हैं। साथ के साथ जो आपका आर है वह ए का स्पष्टीकरण भी करता है। नेक्स्ट 41, कथन दिया हुआ है ए और कारण दिया हुआ है आर। तो कथन क्या है? भारत की संज्ञात्मक संरचना का मुख्य उद्देश्य उसकी बहुआयामी विविधताएं में से एक राष्ट्र का निर्माण करना और राष्ट्रीय एकता को संरक्षित करना था। बिल्कुल ठीक था। विविधताओं के समंजन में एक सशक्त न कि कमजोर भारतीय राष्ट्रीयता का निर्माण हुआ है। बिल्कुल ठीक है, ये दोनों ही बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन आर ए का स्पष्टीकरण, ए और आर दोनों अपने आप में सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या करता भी है। भाई विविधताओं में सामंजस्य से एक सशक्त न कि कमजोर भारतीय राष्ट्रीयता का निर्माण हुआ है। उसके बाद ही भारत की संज्ञात्मक संरचना का मुख्य उद्देश्य इसकी बहुआयामी विविधताओं में से एक राष्ट्र का निर्माण करना और राष्ट्रीय एकता को संरक्षित करना था। तो इसमें आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए 42 कथन दिए हुए हैं। महिलाएं, दलित, निर्धन एवं अल्पसंख्यक समूह भारत में लोकतंत्र के सबसे बड़े दावेदार हैं। बिल्कुल हैं। भारत में लोकतंत्र अधिक आत्मसम्मान की कामना का वाहक बनकर उभरा है। बिल्कुल उभरा है। तो इसमें आपका ए बिल्कुल ठीक होगा। ठीक है, चलिए 43 भारतीय संविधान के वृहद होने के कारण है। क्या कारण है? इसमें अनेक संविधानों के अनुभव समाविष्ट हैं। ठीक है, इसमें विस्तृत प्रशासकीय प्रावधान है। यह एक बड़े देश के शासन से संबंधित है। यह संघ तथा राज्य सरकारों का संविधान है। देखो दोस्तों, एक्चुअल में क्या है कि भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। ठीक है, इसके वृहद होने का कारण एक कारण नहीं है, बल्कि उपयुक्त सभी कारणों में से संविधान का स्वरूप बृहदाकार हो गया है। ऊपर जो है सारे कारण सही हैं, इसलिए इनमें से कोई भी विकल्प, एक विकल्प सही नहीं है, सभी के सभी सच हैं। इसलिए इसका ऑप्शन अगर होता पांचवा की उपरोक्त सभी, तो आप उसको कर सकते थे। ये आपको बताया जिससे कि आगे क्वेश्चन आए तो आप उसमें कंफ्यूज ना हो। ठीक है, नेक्स्ट 44, तो इसके ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। नेक्स्ट, भारतीय संसद, भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद, भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद किसने कहा है? अभी आपको बताए थे ते जी ऑस्टिन ने। किसने कहा है? जी ऑस्टिन ने। क्या कहा है? भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद कहा है जी ऑस्टिन ने। चलिए 45 कारण और दोनों ही कारण है। क्या है? भारतीय संविधान अर्ध संज्ञात्मक है। भारतीय संविधान न तो संज्ञात्मक है और न एकात्मक है। तो क्या कि जो भारतीय संविधान है वह अर्ध संज्ञात्मक है, यह बात ठीक है, लेकिन भारतीय संविधान संज्ञात्मक भी नहीं है और एकात्मक भी नहीं है, ये गलत है। तो इसमें आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट, किसने कहा था? क्या कहा था? भारत अर्ध संज्ञात्मक राज्य है। तो ये किसने कहा था? के सी वियर ने कहा था। ठीक है ना, याद है? के सी वियर ने क्या कहा था कि भारत अर्ध संज्ञात्मक राज्य है। चलिए 47, भारतीय संविधान के लिए या भारतीय संविधान के विषय में निम्नलिखित कथन निम्न में से किसका है? तो भारतीय संविधान अधिक कठोर है और अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है। यह भी किसने कहा था? यह भी हमारे के सी वेहियर ने ही कहा था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, निम्नांकित में से किस एक कथन का, ये किसका कथन है कि संविधान को संज्ञात्मकता के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया है? यह तो हमारे बी आर अंबेडकर जी ने कहा था। किसने? भीमराव अंबेडकर जी ने कहा था। नेक्स्ट 49, मिथकों और कहावतों, मिथकों जो मिथक होते हैं और कहावत होती हैं उनके रूप में प्रशासन के सिद्धांतों को किसने अस्वीकार किया था? हर्बर्ट साइमन ने, ड्वाइट वाल्डो ने, फ्रैंक मैरिनी ने या एफ डब्ल्यू रिंग्स ने? तो दोस्तों ये हर्बर्ट साइमन ने अस्वीकार किया था। किसने? हर्बर्ट साइमन ने अस्वीकार किया था, जबकि ड्वाइट वाल्डो, फ्रैंक मैरिनी और एफ डब्ल्यू रिंग्स ने इसको क्या किया था? स्वीकार किया था। तो हर्बर्ट साइमन ने नहीं किया था। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन विकास प्रशासन की अवधारणा से संबंधित है? कौन है? Frank W Rings, Frank Marini, Elton Mayo, Gabler Osborne. तो कौन विकास प्रशासन की अवधारणा से संबंधित है? ये आपका फ्रैंक डब्ल्यू रिंग्स। कौन है? Frank W Rings. इन्होंने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक जो कि एडमिनिस्ट्रेशन डेवलपमेंट इंक्लूसिव कॉन्सेप्ट में लिखा है कि विकास प्रशासन उन कार्यक्रमों और परियोजनाओं को पूरा करने में संगठित प्रयासों से संबंधित है जो विकास में संलग्न व्यक्तियों द्वारा परिवर्तित किए जाते हैं। तो कौन संबंधित है? Fred W Rings. इनकी किताब का नाम क्या है? Administration development. क्या नाम है? Administration development inclusive concept. चलिए 51, विधि और स्वाधीनता।
क्या है? विधि और स्वाधीनता के बीच सबसे उपयुक्त संबंध को निम्नलिखित में से कौन प्रतिबिंबित करता है? यदि विधियां अधिक होती हैं तो स्वाधीनता कम होती है, गलत है। यदि विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं है, ये ठीक है। यदि स्वाधीनता है तो विधि निर्माण जनता को करना होगा, नहीं। यदि विधि परिवर्तन बार बार होता है तो यह स्वाधीनता के लिए खतरा है, बिल्कुल सही। तो जो इसका प्रतिबिंबित करता है वह क्या है कि अगर विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं है। ठीक है, चलिए, निम्नांकित में से कौन एक चिंतक लोक प्रशासन तथा निजी प्रशासन में समानताओं का समर्थक है? कौन लोक प्रशासन और निजी प्रशासन में समानताओं का समर्थक है? Herbert Simon, sir George Stamp, Paul H L Appleby और हेनरी फ्योल। तो कौन है? ये आपका हेनरी फ्योल है। हेनरी फ्योल आपके लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के समानताओं का समर्थक करते हैं। चलिए 53, यदि हमारी व्यवस्था सभ्यता यदि हमारी सभ्यता विफल होती है तो यह मुख्यतः प्रशासन के ध्वस्त होने के कारण होगा। यह कथन किसने दिया? तो यह कथन दिया था आपके बी डोनहोम ने। किसने? बी डोनहोम। और इनकी एक किताब है बी डोनहोम की, एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित, the theory and practice of administration, the theory and practice of administration, जो कि उन्नीस सौ छत्तीस में लिखी गई थी। इन्होंने ही कहा था कि यदि हमारी सभ्यता असफल होती है तो ऐसा मुख्यतः प्रशासन के पतन के कारण होगा। नेक्स्ट, भारतीय राजनीतिक पद्धति के बारे में, भारतीय राजनीतिक पद्धति के बारे में निम्न में कौन सही नहीं है? धर्मनिरपेक्ष राज्य, संसदीय पद्धति की सरकार, संघीय नीति या राष्ट्रपति पद्धति की सरकार। तो भारतीय राजनीतिक पद्धति में राष्ट्रपति पद्धति की सरकार सही नहीं है। ठीक है, चलिए 55, गणतंत्रीय अवधारणा से संबंधित निम्नांकित में से कौन एक नहीं है? एक राज्य जिसमें जनता सर्वोच्च हो, सर्वोच्च शक्ति निर्वाचित प्रधान में निहित हो, सर्वोच्च शक्ति एक राजा के समान एक ही व्यक्ति में निहित हो। ये गलत है। सी भाई, राजा की तो अब बात ही खत्म हो गई भारत में। ठीक है, यहाँ सब जनता के हाथ में आ चुका है। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट 56, निम्नलिखित में से किनको विधि के शासन के प्रमुख लक्षणों के रूप में माना जाएगा?
विधि के शासन के प्रमुख लक्षणों के बीच में रूप में माना जाएगा शक्तियों का परिसीमन, विधि के समक्ष समता, सरकार के प्रति जन उत्तरदायित्व और स्वतंत्रता और नागरिक अधिकार। तो दोस्तों सरकार के प्रति जन उत्तरदायित्व नहीं है, जन के प्रति सरकार के उत्तरदायित्व है। तो आपका तीसरा गलत है, बाकी सारे मुख्य लक्षण हैं। तो आप इसमें एक दो चार कौन से में है? सी, इस सी को आप सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट 57, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कथन क्या है? संवैधानिक सरकार यह है, संवैधानिक सरकार यह वह है जो राज्य की सत्ता के हित में व्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है। जो राज्य की सत्ता के हित में व्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है, ऐसा है क्या? नहीं। दूसरा, जो व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है, व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है, वही संवैधानिक सरकार है। तो इसमें आपका केवल टू ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट 58, समाज में समानता के होने का एक निहितार्थ यह है कि उसमें विशेषाधिकारों का अभाव है, अवरोधों का अभाव है, प्रतिस्पर्धा का अभाव है, तो विचारधारा का अभाव है। समाज में समानता के होने का एक निहितार्थ यह है कि विशेषाधिकारों का अभाव है। विशेषाधिकार के किसी के विशेष अधिकार नहीं दिए हुए हैं, इसकी वजह से समाज में समानता के होने का एक निहितार्थ है। ठीक है, नेक्स्ट 59, भारत दूसरे प्रशासनिक आयोग के कौन से प्रतिवेदन, दूसरे प्रशासनिक आयोग के कौन से प्रतिवेदन ने भारत में सुशासन की बाधाओं की पहचान की है? शासन में नैतिकता, नागरिक केंद्रित प्रशासन, ई शासन को बढ़ावा या स्थानीय शासन। तो स्थानीय शासन होगा क्या? नहीं, नागरिक केंद्रित प्रशासन। क्या होगा? नागरिक केंद्रित प्रशासन, शासन का केंद्र बिंदु। दूसरे प्रशासनिक आयोग के कौन से प्रतिवेदन ने भारत में सुशासन की बाधाओं की पहचान की है? तो किसने की है? नागरिक केंद्रित शासन ने। किसने? नागरिक केंद्रित शासन ने इसकी पहचान की है। चलिए क्वेश्चन नंबर 60, भारत एवं अमेरिका कि राजनीतिक व्यवस्थाओं के बीच निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं समान हैं? तो अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हैं, अवशिष्ट शक्तियां राज्यों के पास हैं, राष्ट्रपति के पास पॉकेट वीटो की शक्ति है, उच्च सदन में कुछ मनोनीत सदस्य होते हैं। तो सिर्फ आपका इसमें तीसरा, राष्ट्रपति के पास पॉकेट वीटो की शक्ति है, यही आपका ऑप्शन है, केवल थ्री, केवल थ्री किसमें? ए में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट 61, भारतीय संवाद में विविधताओं में एकता को प्रोन्नत करने हेतु निम्नलिखित में से किन संस्थानों को आवश्यक माना गया है? अंतर्राज्यीय परिषद एवं राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त आयोग एवं क्षेत्रीय परिषद, एकल न्यायिक व्यवस्था एवं अखिल भारतीय सेवाएं या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों ऊपर के जितने भी सारे संस्थानें हैं इनको ही आवश्यक माना गया है। ठीक है, चाहे वो आपका अंतर्राज्यीय परिषद हो या राष्ट्रीय विकास परिषद हो, वित्त आयोग हो या क्षेत्रीय परिषद हो, एकल न्यायिक व्यवस्था हो या अखिल भारतीय सेवाएं हो, इन सबको महत्वपूर्ण या आवश्यक माना गया है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे हमारे शासन प्रणाली संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवाल जिनके बारे में आपको बताया गया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको साथ पढ़कर मज़ा आ रहा होगा और आपको मटेरियल भी अच्छा प्राप्त हो रहा होगा। सो दोस्तों, इस बार संघर्ष को सफलता में बदलना है और अपना एक सीट तो लेनी ही है। अगली वीडियो में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, राम राम दोस्तों।